Hello everyone, welcome to poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नवरात्रि व्रत स्पेशल सीताफल शेक की रेसिपी। अक्सर हम जब घर पर सीताफल शेक बनाते हैं तो हमें उसके बीज उससे अलग करना बहुत मुश्किल लगता है, पर आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही आसान सी ट्रिक जिससे आप सीताफल के बीज बहुत ही आसानी से अलग कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ यहाँ पर सीताफल। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के तीन सीताफल लिए दो ग्लास जूस बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम इसे इस तरह से दो हिस्सों में काट लेंगे। उसके बाद हम ले लेंगे एक मिक्सर का जार और स्पून से हम इसके अंदर का सारा पल्प निकाल कर मिक्सर के जार में डाल लेंगे। इसके साथ हमने बीज को भी डाल दिया है। जब हम इस तरह से स्पून से पल्प को निकालते हैं तो कोई कोई पल्प के अंदर सीड्स नहीं होते हैं, तो उस वाले बगैर सीड्स वाले पल्प को हमें निकाल कर अलग करना है, क्योंकि उसको हम डालेंगे जूस के ऊपर गार्निशिंग के लिए। तो यहाँ देखिए इस तरह से ये बगैर सीड्स वाले पल्प है, इसे हम साइड में रख देंगे और बाकी बचे सभी सीताफल को हम इस तरह निकाल कर मिक्सर के जार में ले लेंगे। तो यहाँ देखिए करीबन दो चम्मच के उतना हमारा ये बगैर सीड्स वाला पल्प है, इसे हम साइड में रख देंगे। और अब हम डाल लेते हैं यहाँ पर चिल्ड मिल्क। यहाँ पर मैंने फुल फैट मिल्क लिया है। हम पहले थोड़ा सा दूध डालकर इसे चंक कर लेंगे। बस एक बार हमें इसे विप कर कर घुमाना है, हमें इसे पीसना नहीं है। और यहाँ पर आप हम ले लेते हैं एक चलनी, उसके अंदर हम इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से स्पून से प्रेस करते हुए घुमा लेंगे, ताकि जो भी पल्प इन सीड्स के ऊपर लगा है वो निकल जाए और सीड्स पूरे अलग से निकल कर आ जाए। तो यहाँ देखिए अच्छे से सीड्स के ऊपर का पल्प निकल चुका है और यहाँ देखिए बहुत ही अच्छे से ये निकल कर आ गए हैं। तो इस तरह से हम एक एक करके सारे सीड्स को इस पल्प से निकाल कर अलग कर लेंगे। तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, बहुत ही आसान सा तरीका है ये पल्प से सीड्स निकालने का। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्ट ये पल्प बन चुका है, इसके अंदर एक भी सीड्स नहीं बचे हैं। तो अब हम ले लेते हैं फिर से एक मिक्सर का जार और इस पल्प को हम डाल देंगे मिक्सर के जार के अंदर, ताकि हम इसे फिर से एक बार मिक्सर में घुमा सकें। और अब हम डाल देंगे इस पल्प को भी। पल्प को मिक्सर के जार में डालने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे शुगर। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ टू टेबल स्पून शुगर। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप शुगर की लेवल को और बढ़ा सकते हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे दूध। तो यहाँ पर मैंने पूरा एक गिलास दूध का इस्तेमाल किया है। अब हम लगा देंगे इसके ऊपर लीड और इसे अच्छे से पीस लेंगे। याद रखिए अब हम इसे एकदम बिल्कुल फाइनली पीसना है ताकि ये बहुत ही गाढ़ा बन जाए। तो ये लीजिए बहुत ही परफेक्ट ये पीस कर तैयार हुआ है, बहुत ही गाढ़ा सा हमारा जूस बन चुका है। तो फटाफट से अब हम ले लेते हैं एक सर्विंग ग्लास और उसके अंदर इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। बिल्कुल मिनटों में बनने वाला है sitafal juice हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसके ऊपर गार्निशिंग कर लेंगे सीडलेस पल्प के साथ। तो कैसे लगी आपको हमारी ये सीताफल शेक की रेसिपी, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.